सो हाय एवरीवन, स्वागत है सभी का फिर से एक नई वीडियो में। सो दोस्तों आज के जो वीडियो है आप सभी के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि दोस्तों हमारा जो Google Drive है हम लोग सभी लोग यूज़ करते हैं जीमेल का Google Drive, जिसको हम लोग ज़्यादातर ज़्यादा यूज़ करते हैं पर्सनल डेटा रखने के लिए, या दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट जो डेटा होता है उसको हम लोग Google Drive में सेव करके रखते हैं। दोस्तों Google Drive को भी हम लोग अपने कंप्यूटर में लोकल डिस्क की तरह यूज़ कर सकते हैं। जैसे दोस्तों हमारा कंप्यूटर में लोकल डिस्क होता है सी ई डी ड्राइव इस तरह से होता है। दोस्तों Google Drive को भी हम लोग सिंपली बिल्कुल इसी तरह से कंप्यूटर में लोकल डिस्क की तरह यूज़ कर सकते हैं। हमारा जो इम्पोर्टेंट डेटा है उसको बिल्कुल आसानी से सेव करने या दोस्तों रखने के लिए। दोस्तों ये जो वीडियो है आप सभी के लिए बहुत ही हेल्पफुल वीडियो होने वाला है। तो दोस्तों वीडियो को ज़रूर अंत तक देखिए। अगर आप लोग इस वीडियो का अंत तक देखते हैं तो दोस्तों आप लोगों को कंप्यूटर में ही आप लोग बिल्कुल इजी एंड आसानी से अपने Google Drive को एक पार्टीशन की तरह यूज़ कर सकते हैं, मतलब लोकल डिस्क की तरह यूज़ कर सकते हैं। तो आइए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं और आप लोगों को स्टेप बाय स्टेप दिखाते हैं कैसे आप लोग अपने Google Drive को कंप्यूटर में लोकल डिस्क आप लोग बनाएंगे। तो आइए वीडियो को स्टार्ट करें।
दोस्तों सबसे पहले आप लोग गूगल क्रोम को ओपन कर लेना है। सिंपली गूगल क्रोम ओपन कर लेना। उसके बाद आप लोगों को दिखाते हैं स्टेप बाय स्टेप इस वीडियो के अंदर आप लोगों को देखने में मिल जाएगा। तो दोस्तों गूगल क्रोम ओपन करने के बाद दोस्तों सिंपली आप लोग गूगल डॉट कॉम को खोल लेना है, W W W dot Google dot com मतलब गूगल पेज को ओपन कर लेना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आप लोग सिंपली लिखना है Google Drive download. Google Drive download simply आप लोग यहाँ पर लिख देना है। उसके बाद एंटर मार देना है। एंटर मारने के बाद दोस्तों सबसे ऊपर वाला जो ऑप्शन आया है डाउनलोड Google Drive, तो इस पर हम लोग एक बार क्लिक कर देते हैं। तो यहाँ पर आप लोग एक बार क्लिक कर देंगे। उसके बाद दोस्तों इसका जो वेबसाइट है उसको देख के आप लोगों को देख सकते हैं कुछ इस तरह दिखेगा। और नीचे जो लिखा हुआ है डाउनलोड ड्राइव फॉर डेस्कटॉप, दोस्तों इसको इस सॉफ्टवेयर को आप लोगों को डाउनलोड कर लेना है। इसलिए दोस्तों यहाँ पर एक बार क्लिक कीजिए। क्लिक करने के बाद दोस्तों आप लोगों को डाउनलोडिंग का ऑप्शन आ जाएगा। जैसे कि दोस्तों हमारा कंप्यूटर में I D M install है, इसलिए दोस्तों इस तरह से डाउनलोड होता है। आप लोगों का अगर I D M install नहीं है तो दोस्तों आप लोगों का यहाँ पर क्लिक करने के तुरंत बाद ही यहाँ पर नीचे देख सकते हैं, नीचे आप लोगों को डाउनलोड में बैठ जाएगा। तो दोस्तों हमारा जो ये सॉफ्टवेयर है इसको डाउनलोड करने के लिए स्टार्ट डाउनलोड पे हम क्लिक कर देते हैं। दोस्तों ये जो सॉफ्टवेयर है इसको हम पहले से डाउनलोड किया हुआ है आप लोगों को, को दिखाने के लिए, हम नहीं तो दोस्तों वीडियो बहुत ही बड़ा हो जाती। देख सकते हैं हमारा जो सॉफ्टवेयर है वो डाउनलोड हो रहा है, हमने पहले से डाउनलोड किया हुआ है, इसलिए इसको पुश कर देते हैं। पुश करने के बाद इसको कैंसिल कर देते हैं। तो दोस्तों ये जो सॉफ्टवेयर है आप लोग देख सकते हैं ये हमारा Google Drive का सॉफ्टवेयर है, कुछ इस तरह का दिखेगा दोस्तों डाउनलोड करने के बाद। तो दोस्तों इसको सिंपली हम क्या करेंगे, अभी अपने कंप्यूटर में इंस्टॉल करेंगे। तो दोस्तों इसको इंस्टॉल करने के लिए डबल क्लिक करेंगे। डबल क्लिक करने के बाद दोस्तों येस आएगा, येस कर देंगे। येस करने के बाद दोस्तों देख सकते हैं कुछ इस तरह का इंटरफेस आप लोगों को दिखाई देगा। तो सबसे ऊपर वाला जो लिखा हुआ है इसको आप लोग टिक मार्क कीजिए, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर add a application shortcut to your desktop.
दोस्तों हमारा जो ये सॉफ्टवेयर है इसका शॉर्टकट हमने सिर्फ शॉर्टकट लेना है डेस्कटॉप में, इसलिए एप्लीकेशन का, इसलिए दोस्तों यहाँ पर ऊपर एक बार क्लिक कीजिए और दोस्तों इंस्टॉल में भी एक बार क्लिक कीजिए। इंस्टॉल में क्लिक करने के बाद दोस्तों हमारा जो Google Drive है वो कंप्यूटर में इंस्टॉल हो रहा है। देख सकते हैं दोस्तों इंस्टॉलिंग दिखा रहा है। तो दोस्तों इसको इंस्टॉल होने देते हैं, जो काफ़ी अच्छी तरह से इंस्टॉल हो जाता है। देख सकते हैं दोस्तों Google Drive सक्सेसफुली इंस्टॉल दिखा रहा है। उसके बाद दोस्तों आप लोग सिंपली क्या करेंगे, यहाँ पर क्लोज वाला बटन को एक बार क्लिक करेंगे। तो क्लोज वाला क्लिक कर दिए। उसके बाद दोस्तों देख सकते हैं हमारा डेस्कटॉप में Google Drive का ऑप्शन चला आया है। तो दोस्तों आप लोग सिंपली इसको हम लोग Google Drive को इंस्टॉल कर चुके हैं। आप लोग देख सकते हैं Google Drive इंस्टॉल होने के बाद आप लोग देख सकते हैं डेस्कटॉप में आ चुकी है हमारा। उसके बाद सिंपली आप लोग क्या करेंगे, नीचे चला जाना है। नीचे जाके दोस्तों आप लोग यहाँ से आप लोगों को देख सकते हैं Google Drive में एक बार आप लोग क्लिक कीजिए। क्लिक करने के बाद दोस्तों सिंगिंग दिखा रहा है, देख सकते हैं। सिंगिंग में आप लोग सिंपली एक बार क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद दोस्तों आप लोगों को मेल एड्रेस जो है वो शो करेगा। अदरवाइज दोस्तों आप लोग नया मेल नया मेल एड्रेस भी दे सकते हैं यहाँ से। तो दोस्तों हम लोग एक, एक मेल एड्रेस को सिलेक्ट कर लेते हैं। सिलेक्ट करने के बाद दोस्तों यहाँ पर सिंग इन दिखा रहा है, तो इसमें भी हम लोग एक बार क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद दोस्तों देख सकते हैं सक्सेस लिखा आ चुकी है। तो हमारा इसका सक्सेस का मतलब हमारा जो मेल एड्रेस है वो अभी कनेक्ट हो चुकी है। तो इसको हम यहाँ से काट देते हैं। उसके बाद दोस्तों आप लोगों को सिंपली और दो प्रोसेस करना है जो बहुत ही ईजी है। दोस्तों आप लोग सिंपली फिर से यहाँ पर फिर से क्लिक कीजिए। क्लिक करने के बाद हमारा जो Google Drive है इसमें एक बार क्लिक कीजिए। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं सेटिंग वाला आइकॉन में एक बार क्लिक कीजिए। क्लिक करने के बाद दोस्तों सबसे ऊपर वाला देख सकते हैं प्रेफरेंस में एक बार आप लोग फिर से क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर एक सेटिंग वाला आइकॉन देख सकते हैं दोस्तों, इसमें भी आप लोगों को एक बार क्लिक करना पड़ेगा। तो हम लोग सिंपली सेटिंग वाला आइकॉन में क्लिक कर देते हैं। और दोस्तों देख सकते हैं आप लोगों को कुछ नहीं करना है, सिंपली आप लोग नीचे चला जाना है और यहाँ पर देख सकते हैं ड्राइव लेटर दिखा रहा है। तो आप लोग सिंपली क्या करेंगे, इसमें एक ड्राइव का कुछ कुछ कोई भी नाम दे सकते हैं। दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पर ए से जेड जेड तक है, तो आप लोग कुछ भी नाम दे सकते हैं। दोस्तों हम सिंपली इसको हम आ, क्या नाम देते हैं, सिंपली आप हम नाम देते हैं आ, कुछ भी आप लोग दे सकते हैं, हम एज दे देते हैं। तो एज देने के बाद दोस्तों आप लोग क्या करेंगे, आप लोग सिंपली यहाँ पर आ, नीचे देख सकते हैं अपलोड साइज इमेज वगैरह ओरिजिनल क्वालिटी वगैरह सब कुछ जो सेटिंग वगैरह है आप लोग सिंपली वही सेटिंग रहने दीजिए। तो आप लोग क्या करेंगे, सिंपली सेव में एक बार क्लिक कर देंगे। तो हम लोग सेव में क्लिक कर देते हैं।
सेव में क्लिक करने के बाद दोस्तों देख सकते हैं रिस्टार्ट नाउ दिखा रहा है, तो आप लोगों को कंप्यूटर जो है वो रिस्टार्ट करना पड़ेगा। तो दोस्तों हम लेटर में क्लिक कर देते हैं। लेटर में क्लिक करने के बाद दोस्तों हमारा जो कंप्यूटर है अभी इसको रिस्टार्ट करके आप लोगों को दिखाते हैं। रिस्टार्ट करने के बाद दोस्तों आप लोगों को सिंपली क्या करना पड़ेगा उसको भी हम लोग दिखा देंगे। तो रिस्टार्ट करते हैं। तो आइए दोस्तों हम कंप्यूटर को रिस्टार्ट कर तो दोस्तों हम लोग फिर से हमारा जो कंप्यूटर है उसको रिस्टार्ट करके फिर से चलाया है। दोस्तों आप लोग अभी दिखाते हैं रिस्टार्ट करने के बाद हमारा जो Google Drive है वो कैसे दिखते हैं। तो सिंपली हम लोग कंप्यूटर में चला जाएंगे। कंप्यूटर में जाने के बाद दोस्तों देख सकते हैं हमारा जो ड्राइव है उसको हम लोग एस करके सेव किए थे। दोस्तों देख सकते हैं हमारा Google Drive यहाँ पर शो कर रहा है, पंद्रह जी बी का एक ड्राइव शो कर रहा है जो काफ़ी अच्छा है। दोस्तों यहाँ यहाँ पर आप लोग डबल क्लिक कीजिए, उसके बाद दोस्तों माई ड्राइव में चला जाइए। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आप लोग कुछ भी रख सकते हैं जो काफ़ी सेफ हो होगा। दोस्तों आप लोग कुछ भी यहाँ पर रखिए जो Google Drive में चला जाएगा। जैसे कि दोस्तों आप लोग कुछ भी डेटा इसमें रख सकते हैं। तो दोस्तों आप लोगों को दिखाने के लिए हमारा जो ड्राइव का जो सॉफ्टवेयर है इसको ही हम लोग कॉपी करते हैं। यहाँ से कॉपी करने के बाद दोस्तों सिंपली यहाँ पर ले जाके पेस्ट कर देते हैं। पेस्ट करने के बाद दोस्तों देख सकते हैं हमारा जो Google Drive का जो सॉफ्टवेयर है वो बहुत ही ईजी एंड आसानी से बिल्कुल स्टोर हो चुकी है। यहाँ पर बिल्कुल आसानी से स्टोर हो गई है। दोस्तों बहुत ही सिंपल तरीका है दोस्तों, इसकी मदद से आप लोगों का कोई भी इम्पोर्टेंट डेटा हो, डॉक्यूमेंट हो, सभी कुछ आप लोग यहाँ पर रख सकते हैं। अपने कंप्यूटर को पार्टीशन को भी इसी तरह से बदल सकते हैं जो काफ़ी अच्छा है। एंड दोस्तों जो काफ़ी इंपॉर्टेंट डेटा होती है वो ही हम लोग सिर्फ और सिर्फ Google Drive में रखते हैं, जो सेव बहुत ही सेव होता है। तो दोस्तों वीडियो का अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए। एंड दोस्तों मेरे चैनल पर जो भी नए हैं चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए बिल्कुल इसी तरह का हेल्पफुल वीडियो देखने के लिए। Thank you for full watching my video. और एक बात दोस्तों, ये जो ये जो प्रोसेस था दोस्तों आप लोग कोई भी विंडोज़ में कर सकते हैं, विंडोज़ सेवन, विंडोज़ इलेवन, विंडोज़ टेन सभी में आप लोग कर सकते हैं। Thank you for full video देखने के लिए दोस्तों। आज के लिए बस यही तक था। Thank you for full watching.